हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है और आज मैं आप लोगों को AdvancedTranslation बताने जा रहा हूं। तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आज संसार की स्थिति अत्यंत संकटपूर्ण है। तो यहाँ पर जो है आप किस तरह से इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे, तो आज का हम क्या लिख सकते हैं, नाउ ए डेज भी लिख सकते हैं या फिर दीज डेज भी लिख सकते हैं। संसार की स्थिति अत्यंत संकटपूर्ण है। संसार की स्थिति यानी कि the condition of the world is extremely critical. अत्यंत का क्या लिखेंगे, एक्सट्रीमली। जैसे मैं बहुत अच्छा हूँ, आई एम एक्सट्रीमली वेल, तो यहाँ पर हो जाएगा nowadays the condition of the world is extremely critical. हमारे सामने इस समय अनेक टेढ़ी समस्याएं हैं। तो इसे हम दो तरीके से बना सकते हैं। जैसे हमारे सामने इस समय अनेक टेढ़ी समस्याएं हैं, तो हमें अनेक टेढ़ी समस्याएं हैं, we have many complicated problems. हमारे सामने बिफोर अस, या फिर देयर से भी बना सकते हैं, there are many complicated problems before us this time, इस समय, या दिस टाइम को पहले ही लिख देते हैं दिस टाइम, या फिर नाउ भी लिख सकते हैं यहाँ पर, now there are many complicated problems हमारे सामने बिफोर अस। हमें कोई काम ऐसा नहीं करना चाहिए जिससे विश्व शांति में किसी प्रकार का विघ्न उपस्थित होता है। हमें कोई काम ऐसा नहीं करना चाहिए, तो जहाँ पर चाहिए रहता है वहाँ शुड यूज करते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा we should not, do any such work, ऐसा का सच लिख देंगे। We should not do any such work जिससे विश्व शांति में किसी प्रकार का विघ्न उपस्थित होता है। जिससे का लिख देंगे which, which stands in the way of world peace. We should not do any such work which stands in the way of world peace. Stands in the way of यानी कि उसके रास्ते में आना। कभी-कभी हम अपना कर्तव्य भूल जाते हैं, तो कभी-कभी का लिखेंगे sometimes, sometimes we forget our duties, तब हम बहुत स्वार्थीपूर्ण ढंग से काम करते हैं। या सिंपल प्रेजेंट Tense में तब का लिखेंगे then, then we work, बहुत स्वार्थपूर्ण ढंग से, then we work in a very selfish manner, then we work in a very selfish manner. वस्तुतः कोई मनुष्य स्वार्थ से परे नहीं है, यानी कि प्रत्येक मनुष्य में स्वार्थ होता है। वस्तुतः यानी in fact, in fact no man is above selfishness. फिर भी स्वार्थ की एक सीमा होनी चाहिए। स्टिल या फिर येट का भी यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर सब्जेक्ट नहीं मिल रहा है तो देयर से शुरू करेंगे। येट there should be, चाहिए है तो शुड लगाएँगे। There should be a limit of selfishness. जब हम अपने स्वार्थ के लिए दूसरों के लिए दुख उत्पन्न करते हैं तब हम उस सीमा का उल्लंघन कर देते हैं। जब का लिखेंगे व्हेन, जब हम अपने स्वार्थ के लिए दूसरों के लिए दुख उत्पन्न करते हैं। When we create, उत्पन्न करना क्रिएट लिखेंगे। When we create trouble दूसरों के लिए, फॉर अदर्स, अपने स्वार्थ के लिए। तो यहाँ पर हम दो तरीके से इसे बना सकते हैं। To serve our own ends मतलब होता है स्वार्थ की पूर्ति करना, या फिर सेंटेंस के अनुसार बनाएं तो अपने स्वार्थ के लिए, के लिए का फॉर लिख देंगे, फॉर our own selfishness, तब हम उस सीमा का उल्लंघन करते हैं। Then we violet, उल्लंघन करना, then we violate that limit, उस सीमा का। When we create trouble for others for our own selfishness then we violate that limit. हमें पूरी मानवता के कल्याण के लिए काम करना चाहिए। We should work for the welfare, मतलब हो गया कल्याण, for the welfare of the, we should work for the welfare of the whole humanity. हमें पूरी मानवता के कल्याण के लिए काम करना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आज का लेसन थोड़ा सा एडवांस्ड था और जिनको समझ में नहीं आया है तो आप लोग सभी Tense के प्लेलिस्ट में जाइए और शुरू से सभी वीडियोज़ को ज़रूर देखिए, तो आपको भी समझ में आ जाएगा। और यदि आप थोड़ा बहुत जानते हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। All right dear students and friends, thanks for watching.